तो कहानी के शुरू में हमें एक लेडी दिखाई जाती है, जिसका नाम Amelia था। उसका एक छोटा सा छह साल का बेटा भी होता है। Amelia अकेले ही अपने बेटे के साथ रहा करती थी, क्योंकि उसके हस्बैंड की मौत हो चुकी थी। Amelia का जब बेटा पैदा होने वाला था तो उसका हस्बैंड उसे हॉस्पिटल ले जा रहा था, जिस वक्त उनका एक्सीडेंट हो गया और उस एक्सीडेंट में Amelia के हस्बैंड की मौत हो गई। उसी दिन उसका बेटा भी पैदा हुआ, जिसका नाम Amelia ने Samuel रखा। मगर वो अपने बेटे की बर्थडे कभी भी नहीं मनाती थी, क्योंकि उसे आज तक अपने हस्बैंड की मौत का दुख था, क्योंकि उसका हस्बैंड भी उसी दिन मरा था। वो Samuel से ज्यादा प्यार भी नहीं करती थी। Amelia का बेटा Samuel काफी शरारती बच्चा होता है। उसे हर वक्त ऐसा लगता था कि जैसे उसके पास कोई मॉन्स्टर आ गया हो। वो हर रोज रात को सोने से पहले अपनी मॉम के साथ बेड के नीचे देखता तो कभी अलमारी। इन सब बातों से Amelia उसकी बहुत परेशान हो गई थी। रात को सोने से पहले हर रोज Amelia उसे कहानी सुनाती, जिसे वो बहुत ही दिलचस्पी से सुना करता था। Samuel को हमेशा मॉन्स्टर्स के ख्यालात आया करते। उसने उनसे लड़ने के लिए अपने पास हथियार भी बना कर रखे हुए थे। Samuel अपनी मॉम को हर वक्त मैजिक ट्रिक, अपना जादू दिखाता। वो टीवी पर भी हर रोज ये सब सीखा करता था। Amelia Samuel की इन बातों से बहुत ज्यादा परेशान थी। वो उसे अपने सगे बच्चों की तरह प्यार भी नहीं करती थी। एक दिन Amelia जब अपने काम पर होती है तो उसे Samuel के स्कूल से फोन आता है, क्योंकि वो अपने साथ कुछ वेपन्स, हथियार ले गया था। Amelia उसके स्कूल जाकर उसे बहुत डांटती है और प्रिंसिपल से भी बात करती है, जिसके बाद Amelia ने Samuel को स्कूल छुड़वा दिया था। उसी रात Samuel Amelia से कहता है कि मॉम, मुझे आप एक स्टोरी कहानी सुनाएं। वो अपनी मॉम को एक किताब देता है जिसका नाम था मिस्टर Babadook, जो इस मूवी का नाम भी है। Amelia उस किताब को पढ़ती है जिसमें लिखा था Babadook एक मॉन्स्टर है जो कद में बहुत लंबा और उसके हाथों की उंगलियां काफी अजीब हैं। वो सर पर हैट पहनता है और जो भी इंसान इस मॉन्स्टर के बारे में सोचने लग जाएगा या उसे देख ले तो वो कभी भी सो नहीं पाएगा। फिर वो इंसान बस अपने लिए मौत मांगेगा। ये सब बातें Amelia को काफी अजीब लगती हैं। वो अपने बेटे को कोई और कहानी सुनाने लगती है, मगर Samuel को babadook की बातों पर यकीन हो गया था और वो डर से चिल्ला रहा था। Amelia उस किताब को अलमारी में छुपा देती है ताकि दोबारा Samuel उस किताब को ना पढ़े। मगर अगले दिन भी Samuel Babadook की बातें कर रहा था। Amelia उसकी इन हरकतों से तंग आ गई थी। वो Samuel को बहुत समझाती है कि babadook जैसी कोई चीज नहीं है, उसकी वजह से रात को वो सही से सो भी नहीं पाई थी। मगर Samuel उन सब बातों को सच मान रहा था। एक दिन Samuel अपने घर के बेसमेंट के दरवाजे को खोल देता है जिसमें Amelia ने अपने हस्बैंड की सभी यादों को बंद करके रखा था। मगर अब Amelia खुद को रोक नहीं पाती और उस बेसमेंट में चली जाती है। उसने छह साल बाद अपने हस्बैंड की तस्वीर को देखा था। इसके बाद घर में अजीब अजीब हादसे होने लगे थे, जैसे कि दरवाजे का खुद ही खुलना या बंद होना, खाने में शीशे का मिलना और तो और Samuel का बेवजह चिल्लाना Amelia को वैसा लगने लगा था कि ये सब Samuel कर रहा है, मगर Samuel कहता है कि ये सब babadook कर रहा है। ये बात सुनकर तो Amelia को बहुत गुस्सा आ गया था। Samuel से कहती है क्या babadook लगा रखी है, ऐसी कोई चीज नहीं है। गुस्से में उसने babadook की किताब को फाड़ दिया था और घर से बाहर फेंक देती है। अगले दिन Amelia अपनी बहन के घर पर जाती है, जहाँ पर उसकी बहन की बेटी का बर्थडे था। Amelia की बहन उसे कहती है कि तुम्हें अपने पास माजी को भुला देना चाहिए और अपनी जिंदगी में आगे बढ़ो। वो अपनी बहन से कहती है कि मैं कोशिश तो कर रही हूँ सब कुछ करने की, सब कुछ भुलाने की। Amelia की बहन ये सब सुनकर कहती है मुझे तुम्हारा बेटा बिल्कुल पसंद नहीं है। इस बात को तो सुनकर जैसे Amelia को गुस्सा आ गया था, वो अपनी बहन पर भड़क जाती है। उधर ही एक छोटी सी ट्री हाउस में Amelia की बहन की बेटी और उसका बेटा अकेले थे। उसकी बहन की बेटी उसके बेटे को ये कह रही थी कि तुम्हारे डैड नहीं है। इस बात से वो उसे बार बार चिढ़ाती है। ये बात सुनकर Samuel को गुस्सा आ गया था और वो गुस्से में Amelia की बहन की बेटी को धक्का दे देता है, जिससे उसकी नाक से खून आने लगा था। इस बात पर तो Amelia की बहन को और गुस्सा आ जाता है, इसीलिए वो Amelia को घर से जाने का कहती है। अब वो जब अपने बेटे Samuel को वापस घर ले जा रही थी, वो रास्ते में भी अजीब हरकतें करता है। तभी अचानक से गाड़ी में ही उसे दौरे पड़ने लगे थे। उसे मिर्गी का अटैक हुआ था। Amelia ये देखकर अपने बेटे को जल्दी से डॉक्टर के पास लेकर जाती है और उधर डॉक्टर से Samuel के लिए नींद की दवाई भी मांगती है, क्योंकि वो हर रोज रात को babadook से डरकर सोया नहीं करता था। घर आकर Amelia अपने बेटे को रात को सोने से पहले नींद की दवाई देती है, जिसके बाद वो कई दिन बाद सुकून से सो पाए थे। ये सब देखकर Amelia बहुत खुश थी, लेकिन तभी उसके दरवाजे की बेल बजती है। जब वो दरवाजा खोलती है तो बाहर मिस्टर babadook की किताब पड़ी थी। उस किताब के सफ़ों को भी किसी ने जोड़ दिया था जो Amelia ने फाड़ कर फेंकी थी। उसमें अब ये लिखा था, अगर Amelia babadook की मौजूदगी को नहीं मानेगी उतना ही babadook उसकी जिंदगी में चीजों को खराब करेंगे और उसे परेशान करेंगे। इसके अलावा उस किताब में कुछ ऐसी ड्राइंग्स भी बनी थी कि जैसे Amelia अपने डॉग को मार रही हो और फिर अपने बेटे को, जिसके बाद उसने एक बड़े से चाकू से अपनी जान ले ली, खुद को मार लेती है। ये सब देखकर Amelia बहुत डरती है। उसने उस किताब को जला दिया था, जिसके बाद उसे एक फोन आता है। जैसे ही Amelia रिसीवर को कान पर लगाती है, उसे कुछ ऐसी आवाज सुनाई दी थी, babadook babadook. ये सुनकर वो डर जाती है और पुलिस स्टेशन पहुंच गई थी। सब बातों के बारे में जब वो ऑफिसर को बता रही थी तो ऑफिसर उससे किताब के बारे में पूछते हैं, तो वो कहती है मैंने तो उस किताब को जला दिया। ये सुनकर ऑफिसर उसे घर जाने का कहते हैं क्योंकि उसके पास अब कोई सबूत नहीं था। तभी पुलिस स्टेशन में Amelia को एक हैट और कोट लटका हुआ दिखाई देता है, जो कि बिल्कुल वैसा था जैसा इसने babadook की कहानी में देखा था। ये देखकर वो डर जाती है, जिसके बाद वो घर आ गई थी। उसने खुद को बिल्कुल अकेला कर लिया था। वो बात बात पर Samuel पर चिल्लाती रहती थी। अब तो उसे अपने घर में भी babadook दिखाई देने लगा था। एक दिन Amelia देखती है कि फ्रिज के पीछे एक सुराख है और उसमें से बहुत से कॉकरोचेस बाहर आ रही हैं।
मगर अगले ही पल वहाँ पर कुछ भी नहीं था। इन हादसों से Amelia तंग आ गई थी, इसीलिए वो ये फैसला करती है कि वो Samuel के साथ बाहर आइसक्रीम खाने जाएगी ताकि उसके दिमाग को थोड़ा सुकून मिल सके। जब वो अपने बेटे के साथ बाहर जाती है, वो दोनों खूब मौज मस्ती करते वापस घर आ रहे थे। तभी रास्ते में गाड़ी के अंदर Amelia को babadook नजर आता है, जिससे वो बुरी तरह डर गई थी और अपनी गाड़ी को किसी दूसरी गाड़ी में मार देती है। घर आने के बाद Amelia काफी अजीब हरकतें करती है। उसका बेटा ये सब देखकर घबरा गया था, इसीलिए वो अपने पड़ोसियों के घर कॉल करने लगता है, मगर Amelia ने सभी फोन लाइंस को भी काट दिया था। रात को वो जबरदस्ती अपने बेटे को नींद की दवा खिलाने की कोशिश करती है, मगर इस बार Samuel दवाई को नहीं खाता। उसने उस दवा को अपने हाथ में छुपाकर अपनी मॉम को ये जाहिर करता है कि उसने दवा खा ली। इसके बाद तो Amelia को अब अजीब अजीब ख्याल आने लगते हैं। उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे उसने अपने बेटे को बहुत बड़े चाकू से मार दिया। उसे टीवी में भी babadook दिखाई दे रहा था और तो और उसे अपना डरावना रूप भी नजर आता है। जिसके बाद वो अपने घर के बेसमेंट में जाती है, जहाँ पर उसे अपना हस्बैंड नजर आता है, जो कह रहा था कि मैं अपनी दुनिया में वापस आ जाऊंगा जब तुम हमारे बेटे को मार दोगी। मगर यहाँ पर हम समझ पाते हैं कि ये सिर्फ Amelia का वहम था और babadook मॉन्स्टर की एक चाल। ये सब जानने के बाद इससे पहले Amelia बेसमेंट से बाहर आती, babadook उस पर हमला कर देता है। उसने Amelia को अपने कंट्रोल में कर लिया था। वो पूरी तरह से babadook के कब्जे में आ चुकी थी। उस किताब के मुताबिक वो सबसे पहले अपने डॉग को मारती है और फिर Samuel को मारने की कोशिश कर रही थी। बार बार वो उसका दरवाजा खोलती है। जब Amelia अंदर आती है तो उधर Samuel ने पहले ही अपने हथियार जमा कर लिए थे। वो अपने उन हथियारों से अपनी मॉम पर हमला करता है। Samuel भागकर बेसमेंट में आ गया था, जहाँ पर Amelia भी उसके पास आती है तो वो चुपके से पीछे से आकर अपनी मॉम पर हमला कर देता है, जिससे वो बेहोश हो गई थी। अब जब Amelia को होश आता है तो वो रस्सियों से बंधी हुई थी और Samuel उसके पास बैठा था। कहता है कि ये सब मॉम babadook कर रहा है, आपने पहले भी मेरी बात पर यकीन नहीं किया था। तभी Amelia को न जाने क्या हो जाता है, वो गुस्से से Samuel को उठा लेती है, मगर Samuel प्यार से अपनी मॉम को जब बुलाता है और उसे प्यार करने लगा था तो आहिस्ता आहिस्ता Amelia अपने होश में आती है और एकदम से काले रंग की उल्टी करती है। उसके मुंह से काले रंग का लिक्विड निकल रहा था, जिससे अब वो मुकम्मल होश में आ गई थी। वो अपने बेटे को लेकर जब कमरे में जाने लगती है तो Samuel अपनी मॉम से कहता है कि कोई भी इंसान babadook से अपना पीछा नहीं छुड़ा सकता मॉम। तभी कोई ताकत Samuel को कमरे में खींच लेती है। Amelia जल्दी से अपने बेटे के पीछे भागती है। उसने अपने बेटे को बचा लिया था। यहाँ पर भी babadook उसे उसके हस्बैंड के विजन्स ख्याल दिखाता है, मगर इस बार Amelia babadook की चाल को समझ गई थी। वो चिल्लाकर कहती है ये मेरा घर है और चले जाओ यहाँ से। ये सुनकर babadook ने खुद को बेसमेंट में बंद कर लिया था। हमें कुछ दिन बाद का वक्त दिखाया जाता है जहाँ पर Amelia और Samuel दोनों खुश दिखाई दे रहे थे। Amelia अब अपने बेटे को प्यार भी करने लगी थी और तो और उसके हथियारों में और जादू दिखाने में भी बहुत दिलचस्पी लेती है। एक दिन वो कुछ कीड़े लेकर बेसमेंट में जाती है जहाँ पर babadook रहा करता था, ताकि वो कीड़े वो मॉन्स्टर babadook खा सके। तभी अचानक से कोई उस पर हमला कर देता है, जो कोई और नहीं babadook था, जिससे Amelia नीचे गिर गई थी, मगर जल्द ही वो खुद उठ जाती है और babadook मॉन्स्टर उन कीड़ों को लेकर कोने में चला गया था। Amelia बाहर आ जाती है, जहाँ पर वो अपने बेटे का बर्थडे सेलिब्रेट कर रही थी। वो अपने हस्बैंड की बात करते हुए भी अब घबराया नहीं करती थी। उसने हर चीज को फेस कर लिया था। कहानी के आखिर में हमें बताया जाता है कि babadook कोई मॉन्स्टर या फिर कोई बला नहीं, बल्कि Amelia का दुख था जो उसने अपने हस्बैंड के मरने के बाद अपने अंदर दफनाया हुआ था। उसका दुख ऐसे ही अंदर ही अंदर बढ़ता गया और वो ऐसी पागल हो गई कि जैसे उस पर किसी चीज का कंट्रोल हो। उसने अपने हस्बैंड की चीजों को बेसमेंट में बंद कर कर रखा था, मगर जब Samuel ने बेसमेंट का दरवाजा खोला तो वो सारी यादें Amelia के जहन में वापस आ गईं। ठीक babadook की तरह ही Amelia के दुख दर्द कभी भी हमेशा के लिए जाने वाले तो नहीं थे, मगर हाँ, अब उसने इन सब चीजों को कंट्रोल कर लिया था, वो मजबूत बन चुकी थी। और दूसरा इस कहानी का मतलब ये भी हो सकता है कि babadook मॉन्स्टर था, वो बस उन लोगों के साथ रहा करता था जो अपने दुख दर्द में घिरे रहते, जैसे Amelia थी, और इसीलिए babadook ने उसका फायदा उठाया। मगर जब Amelia स्ट्रॉन्ग बनी, मजबूत बनी, तो उसने अपनी जिंदगी को ठीक कर लिया और babadook को कैद, जिसके बाद वो अपने बेटे के साथ एक खुशहाल जिंदगी गुजारने लगी। तो आपने इस कहानी को दो तरह से जाना, आपको इनमें से कौन सा मतलब सही लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी भी यहीं पर खत्म हो जाती है।